इस साल खान देश से 2000 कंटेनर केले का निर्यात संभव। जी हां, अनुमान है कि इस साल खान देश से लगभग 2000 कंटेनर केले विभिन्न देशों में निर्यात किए जाएंगे। फिलहाल केले निर्यात के लिए उपलब्ध हो रहे हैं। हर दिन छः से सात कंटेनर केले खाड़ी में भेजे जा रहे हैं। खान देश में निर्यात केले की दरें अधिकतम दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल है, वहीं नीचे में अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल है। दरअसल सर्दी की अवधि कम होने से निर्यात के लिए केले जल्दी ही उपलब्ध होने लगे हैं। आपको बता दें कि वर्तमान में नंदुरबार जिले के शाहदरा से केले के चार कंटेनर निर्यात किए जा रहे हैं। जलगांव जिले में केले केवल रावेर, मुक्ताईनगर, चोपड़ा और यावल क्षेत्रों में उपलब्ध है और इन क्षेत्रों में प्रतिदिन तीन कंटेनर केलों का निर्यात किया जा रहा है। दरअसल ठंड और कठोर परिस्थितियों में भी किसानों ने अच्छी क्वालिटी वाले केले के बगीचों का प्रबंध किया है। आपको बता दें कि 2018 से ही खान देश से केले का निर्यात बढ़ा है। शुरुआत में चार पांच कंटेनर केले निर्यात किए गए। निर्यात धीरे धीरे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कोविड काल के दौरान भी लगभग 500 कंटेनर केले खाड़ी में निर्यात किए गए थे और यही पिछले साल की अगर बात की जाए तो पिछले साल 1500 कंटेनर केलों का निर्यात किया गया था। इस साल बड़ी बढ़ोतरी की उम्मीद है क्योंकि खान देश में अच्छी क्वालिटी वाले केले उपलब्ध हैं। फिलहाल खबर ये भी है कि आंध्र प्रदेश से भी कंपनियां खान देश की तरफ रुख कर सकती हैं। आंध्र प्रदेश में तापमान बढ़ रहा है और वहीं केले की स्थिरता भी कम हो जाएगी। इससे विभिन्न खरीदार कंपनियां खान देश आएंगी। इसके अलावा खान देश में निर्यात के लिए केले की उपलब्धता भी बढ़ेगी। फिलहाल राज्य में सोलापुर से केले का निर्यात जारी है। सोलापुर में केले का निर्यात रेट सबसे ज़्यादा बाईस सौ से तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल है। वहां से प्रतिदिन 15 से 18 कंटेनर केले खाड़ी भेजे जा रहे हैं। कठोर वातावरण के कारण कुछ बगानों में केले के पकने की गति भी धीमी हो गई है। फिलहाल जानकार मानकर चल रहे हैं कि केले के कंटेनरों के निर्यात की संख्या फिलहाल बढ़ सकती है। Bureau report, market times TV.